हेलो बच्चों, आज आप आ गए हो एक बहुत ही इंटरेस्टिंग पोर्शन में जहां हम लोग डिस्कस करने वाले हैं real GDP versus nominal GDP. आखिर क्या कहानी है Real GDP और Nominal GDP की? सबसे पहली बात यह समझ लीजिए, this is one of the most important topics, ठीक है, most important topics for both, for both your CUET and also for your CBSE। क्यों सर? क्योंकि इन दोनों से, मतलब इन दोनों में इस टॉपिक से क्वेश्चंस आपको मिलेंगे, चाहे आप कोई सैंपल पेपर खोल के देख लो, ठीक है, या फिर आप कोई पीवाईक्यू खोल के देख लो, पास्ट ईयर क्वेश्चन पेपर खोल के देख लो, आपको इस टॉपिक से क्वेश्चन मिलेंगे ही मिलेंगे। तो आखिरकार सर ये होता क्या है, what is real GDP, nominal GDP? But उस पर पहले जाने से पहले सर ये तो बताइए what is GDP, GDP क्या है? तो GDP is basically the total value, total value of all goods and services, of all goods and services which are prepared, prepared within the domestic territory of India, which are prepared within the domestic territory of India, जो भारत देश की डोमेस्टिक टेरिटरी के अंदर बनाए जाते हैं, which are prepared within the domestic territory of India, ठीक है, भारत देश की टेरिटरी के अंदर, उसको बोलते हैं जीडीपी। अब इसके अंदर दो कॉन्सेप्ट निकल के आता है, एक आता है Real GDP, ठीक है, और एक आता है Nominal GDP. एक Real GDP, एक Nominal GDP. अब ये क्या होता है सर, ठीक से समझिएगा, रियल और नॉमिनल, ठीक है, एक बार समझते हैं सर। Real GDP मतलब वो जीडीपी, ठीक है, जिसमें सर सिर्फ प्रोडक्शन वैल्यू इंक्लूडेड है, जिसमें प्रोडक्शन वैल्यू इंक्लूडेड है, ठीक है, लेकिन प्राइसेस जो हैं वो एज पर बेस ईयर हैं। Sir what do you mean by base year? मतलब prices are as per last year, as per last year. Last year can be any year, जो भी आपको न्यूमेरिकल में दिया है। मतलब क्या है, यहां पर प्राइस बासी है, बी फॉर बासी, लेकिन प्रोडक्शन रियल है। अगर आप देखो सर तो जीडीपी का भी लॉजिक तो यही होता है। जीडीपी को वैल्यू से फर्क नहीं पड़ता, उसको फर्क पड़ता है value of goods and service है, उसका फोकस प्रोडक्शन पर है, ना कि उनकी मॉनेटरी वैल्यू निकालने पर। इसीलिए Real GDP भी ना, इसीलिए तो उसका नाम रियल है, ठीक है, इसीलिए तो उसका नाम रियल है क्योंकि वो असली है। ठीक है, वो असली है, वो वो जीडीपी है जो फोकस इसी चीज पर करता है कि भैया हमें क्या करना है, हमें रेवेन्यू जनरेट करना है, ठीक है, मतलब हमें सामान प्रोड्यूस करना है, उसका ध्यान ही प्रोडक्शन पर है। ऐसे बोल रहा हूं मैं कि उसका ध्यान, उसका जो मेन बोलते हैं ना फोकस पॉइंट, फोकल पॉइंट, उसका मेन फोकस पॉइंट ही प्रोडक्शन, ठीक है, और किसी ने वो फोकस ही प्रोडक्शन पर करता है। Is it clear? Yes sir. अब आओ सर, Nominal GDP में क्या होता है? सर Nominal GDP पर भी हम लोग प्रोडक्शन वैल्यू लेते हैं। अभी एक सम से करेंगे और समझ में आएगा। Nominal GDP में भी हम लोग प्रोडक्शन वैल्यू लेते हैं, लेकिन यहां पर सर मुद्दा क्या हो जाता है पता है? यहां पर मुद्दा क्या हो जाता है, यहां पर भी हम लोग रियल वैल्यू ही लेते, यहां पर भी हम लोग प्रोडक्शन वैल्यू ही लेते हैं, यहां पर भी हम लोग प्रोडक्शन वैल्यू ही लेते हैं। बस फर्क यह पड़ जाता है, यहां प्रोडक्शन वैल्यू लेने के बाद प्राइस जो हम लोग लेते हैं, prices as per real, as per current year, as per current year, मतलब यहां पर सर आपका ना चाहते हुए भी जो इन्फ्लेशन है ना, वो आई से इन्फ्लेशन आई से इंक्लूड हो गया है। ना चाहते हुए भी जो आपका आई से इन्फ्लेशन है वो आई से इंक्लूड हो गया है उसमें, ठीक है, आई से इन्फ्लेशन जो है आपका वो आई से उसमें इंक्लूड हो चुका है, ना चाहते हुए भी, even if you don't want it to happen, it has happened. ठीक है, तो अब इसको ना एक एग्जाम्पल से देखते हैं, ठीक है, तो ज्यादा बेटर समझ में आएगा, एग्जाम्पल से ज्यादा बेटर समझ में आता है। तो लेट्स से हम लोग बात कर रहे हैं जो कमोडिटी की, वो है ब्रेड। दो साल का डेटा दिया हुआ है, 2020 का, 2021 का, कि 2021 में केजी और प्राइस, 2021 में 1000 केजी ब्रेड मैन्युफैक्चर हुआ है। 2000, हम लोग दो एग्जांपल करेंगे, ठीक है। 2021 में भी 1000 केजी ही हुआ है। 2020 में इसका प्राइस 20 रुपया पर केजी था और आज इसका दाम 35 रुपए पर केजी हो गया है। मम्मी की भाषा में बोले तो महंगाई बढ़ गई है, गुप्ता जी की भाषा में बोले तो इन्फ्लेशन है, ठीक है। आप सुनो सर, इसमें जब आप Real GDP कैलकुलेट करोगे तो पता है Real GDP क्या बोलता है? क्योंकि Real GDP निकालते समय आप करते हो current year production into base year price. तो अगर आप Real GDP देखोगे और कंपैरिजन करोगे पहले 2020 का, तो 1000 केजी इंटू बीस रुपए, ये हो गया बीस हजार। और इसी को अगर आप कंटिन्यू करोगे 2021 में तो भी ये हो गया एक हजार केजी इंटू बीस रुपए ही बीस हजार। तो आप यहां पे देख रहे हो कि Real GDP बोल रहा है that there is no growth, सिर्फ महंगाई बढ़ी है। क्योंकि हम लोगों ने रियल प्राइस लास्ट ईयर का ही देखा तो हमें क्या पता चल रहा है कि पिछले साल भी हम लोग एक ही हजार ब्रेड बना रहे थे और भाई इस साल भी हम लोग एक ही हजार ब्रेड बना रहे हैं, तो कोई तरक्की तो हमने की नहीं, खास कुछ नहीं किया, ठीक है। लेकिन यहीं पर जब आप Nominal GDP निकालोगे तो देखो चीजें कैसे बदल जाती हैं, क्योंकि Nominal GDP निकालते time you will go with current year price into current year production into current year price. तो 2020 में एक हजार केजी इंटू ट्वेंटी बीस हजार, और 2021 में एक हजार केजी इंटू, ये क्या हो गया सर, चेंज होके एक हजार केजी इंटू थर्टी फाइव, ये हो गया पैंतीस हजार। अब अगर आप देखोगे, अब अगर आप देखोगे तो Nominal GDP आपको बोल रहा है, Nominal GDP आपको बोल रहा है कि सर एक्चुअल में ग्रोथ हुई है कितने की, पैंतीस हजार माइनस बीस हजार divide by twenty thousand into hundred. तो आपको Nominal GDP बोल रहा है कि सर ब्रेड की प्रोडक्शन में ग्रोथ हुई है, ठीक है, ब्रेड की प्रोडक्शन में ग्रोथ हुई है 75% की, जबकि एक्चुअल में ये 75% ग्रोथ की वजह से नहीं बढ़ा है, ये 75% is the rise in price, price rise. और ये ना आप कंफर्म भी कर सकते हो, कैसे, इन दोनों प्राइस के बीच में डिफरेंस निकालो तो 15 बाई 20 इसका परसेंटेज निकालो तो देखो 75%। तो एक्चुअल में जो 75% का डिफरेंस आपको दिख रहा है ना, वो 75% का डिफरेंस प्रोडक्शन की वजह से नहीं हुआ है, वो हुआ है किस वजह से, it is not because of production, it has happened because of rise in prices. तो इस Real GDP Nominal GDP का कॉन्सेप्ट इज क्लियर, एब्सोल्युटली क्लियर। बोलो, Real GDP Nominal GDP का concept clear, absolutely clear. Next, ठीक है, अब मैं इसके लिए दूसरा एग्जाम्पल ले रहा हूं कुछ और दिखाने के लिए, एग्जाम्पल टू। अब एग्जाम्पल टू में देखो मैं क्या करूंगा, यहां पर चीजें डिफरेंट करूंगा, 2020, 2021, and let's say this time we are talking about pens, unit price, unit 1200, फिर हुआ 1500, पहले प्राइस था 10 रुपए, फिर प्राइस हो गया 15 रुपए। ठीक है, अब मैं बोलता हूं हम्म, तो 15 रुपए हो गया। ठीक है, अब बात आती है 2020 2021 की, Real GDP और Nominal GDP. ठीक है, Real GDP Nominal GDP. तो हम लोग इसको ना लाइव करना चाहते थे, बट ड्यू टू आपातकालीन स्थिति हम लोग लाइव इसको ले नहीं पाए। तो Real GDP देखो, अब देखो 2020 में कितना होगा, 1200 इंटू दस, बारह हजार। 2021 कितना होगा, 1500 इंटू पंद्रह, 1500 इंटू फिफ्टीन, 22,500। ठीक है, तो इन दोनों के बीच का डिफरेंस कितना हुआ, दस हजार पांच सौ। दस हजार पांच सौ बाय बारह हजार इंटू हंड्रेड, दस हजार पांच सौ डिवाइडेड बाय बारह हजार इंटू हंड्रेड, 87.5%।
ठीक है। और यहीं पर अगर Nominal GDP की बात करें तो वहां पर कितना है सर, देखो वहां पर देखो क्या हुआ होगा डिफरेंस। अच्छा यहां पर एक चीज छोटी, sorry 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 sorry, यहां पर प्राइस कितना रहेगा, प्राइस रहेगा दस, क्योंकि बेस ईयर प्राइस पर है पंद्रह। तो ये क्या दिखा रहा है, ग्रोथ कितने की हुई है, forty percent, forty percent if I am not wrong, twenty five percent, sorry twenty five percent की ग्रोथ हुई है, ये दिखा रहा है पच्चीस परसेंट। लेकिन यही इसके बगल पड़ोसी में निकालोगे बारह हजार, पंद्रह सौ, और यहां पर ये हो जाएगा इंटू पंद्रह, विच इज ट्वेंटी टू हंड्रेड, पंद्रह सौ इंटू ये पंद्रह सौ इंटू पंद्रह is twenty two thousand five hundred I guess. तो ये दस हज़ार पाँच सौ, दस हज़ार पाँच सौ डिवाइड बाय बारह हज़ार, eighty seven point five percent, ठीक है, ये नॉमिनल है। आपको डिफरेंस दिखाई दे रहा है Nominal GDP कितना ज़्यादा है Real GDP से? एक्चुअली क्या है, नॉमिनल के अंदर दोनों चीज़ के इंक्रीज दिखाए जा रहे हैं, उसमें प्राइस का राइज भी दिखाया जा रहा है, ठीक है, उसमें प्राइस का राइज भी दिखाया जा रहा है और उसमें प्रोडक्शन का राइज भी दिखाया जा रहा है। लेकिन Real GDP सिर्फ और सिर्फ प्रोडक्शन का राइज दिखाता है, नॉट प्राइस का, ठीक है। अब यहां से कॉन्सेप्ट आता है जीडीपी डिफ्लेटर। देखो सर इसका नाम है डिफ्लेटर, क्यों पता है? जैसे आप बलून देखोगे तो बलून में जब आप ऐसा सुई मारते हो जैसा फुस करके डिफ्लेट हो जाता है ना, तो इसका नाम जीडीपी डिफ्लेटर है क्योंकि यहां पर जो आपकी करेंसी की वैल्यू है ना वो नीचे जा रही है, वो फॉल कर रही है। क्यों? क्योंकि जैसे जैसे इन्फ्लेशन होती जाती है, ठीक है, जैसे जैसे इन्फ्लेशन होती है, प्राइस चीजों का राइज करता है, वैसे वैसे मनी की वैल्यू जो होती है ना, पैसे की जो परचेजिंग पावर, पीपी जिसको बोलते हैं, वो नीचे गिरती है। तो जीडीपी डिफ्लेटर का नाम इसीलिए डिफ्लेटर है। देखो सर चीजों को समझना शुरू करो, सिर्फ रट्टा लगाने से नहीं होता है। इसीलिए जीडीपी का नाम डिफ्लेटर है क्योंकि वो दिखा रहा है कि कैसे आपकी इकोनॉमी डिफ्लेट हो रही है, उसके पैसे की ताकत कम होती चली जा रही है। और ये डिफ्लेटर का इक्वेशन बहुत ईजी है, इट इज एनआर। एनआर मतलब non resident, yes sir, it is nominal GDP by real GDP, NR, nominal by real into hundred, that is GDP deflator. तो अगर इस केस में आप जीडीपी डिफ्लेटर निकालने जाओगे, ये जो हम लोग ने यहां पर किया है, मान लो हम लोग दोनों ईयर के लिए निकालते हैं, ट्वेंटी के लिए भी निकालते हैं, ट्वेंटी वन के लिए भी निकालते हैं। तो अगर हम ट्वेंटी के लिए निकालेंगे डिफ्लेटर तो ट्वेंटी बारह हजार बारह हजार था, तो फर्स्ट ईयर में तो दोनों इक्वल ही था, ठीक है। हम लोग दो मेथड में निकालते हैं, हम लोग ने जो दो एग्जाम्पल लिए ना, एग्जाम्पल वन और एग्जाम्पल टू में निकालते हैं। तो जब एग्जाम्पल वन में हम लोगों ने लिया था तो यहाँ तो एग्जाम्पल वन में तो हमारा ये तो बीस हजार था और उधर बगल में पैंतीस था, तो वहाँ हम लोग ने किया था पैंतीस बाय बीस इंटू हंड्रेड, तो वहाँ पर डिफ्लेटर का वैल्यू कितना आया, thirty five by twenty into hundred, ये आया वन सेवेंटी फाइव परसेंट। ये वन सेवेंटी फाइव परसेंट पता है क्या दिखाता है कि इसमें वन हंड्रेड तो छोड़ दो, वो तो बेस है, हंड्रेड तो बेस है, that the prices have risen by seventy five percent. अब मैंने डायरेक्टली प्राइसेस कैसे बोल दिया पता है बेटा, मैंने डायरेक्टली प्राइसेस क्यों बोल दिया, क्योंकि मेरे पास जो डेटा था उसमें साफ साफ मैंने देखा था प्रोडक्शन दोनों केस में सेम है, लेकिन सेकंड वाले के केस में मैं ये नहीं बोल सकता कि प्राइसेस की वजह से ही हुआ है, क्योंकि सेकंड वाले के केस में प्रोडक्शन भी बढ़ा है। तो twenty two five hundred divided by fifteen thousand into hundred, तो ये हुआ वन फिफ्टी। तो इसमें मैं बोल सकता हूं कि fifty percent is inflation, but I can not say it is only because of prices, it is rise which can be due, उसमें प्राइस का भी एलिमेंट है, प्रोडक्शन का भी एलिमेंट है। सो आई गेस आपको ये Real GDP Nominal GDP का लेक्चर पसंद आया होगा। Thank you so much for watching guys. आज का ये बहुत बार डिले हुआ, लेकिन फाइनली हम लोग ने इसको रिकॉर्डेड में ही कर लिया। So thank you so much for watching guys, और कल मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में, मिलेंगे दस पंद्रह पे वापस से, same time same place. Video को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें, और नीचे भैया कमेंट जरूर करना कि आपको क्या अच्छा लगा।